वेलकम मित्रों, नमस्कार साथियों, आपको आज कछुए के बारे में विस्तृत वर्णन इस वीडियो में देखने को मिलेगा। मित्रों, ये कच्छप जो एक विष्णु भगवान का अवतार था, मंदराचल पर्वत अपनी पीठ पर रखने वाला समुद्र मंथन के समय, ये इसकी जो पीठ है ये बहुत ही कठोर होती है दोस्तों। इसने समुद्र मंथन के समय कठोर मंदराचल पर्वत को अपने पीठ पर रुपाया था मित्रों, क्योंकि समुद्र में मंदराचल पर्वत धंसता जा रहा था, तब विष्णु भगवान ने कच्छप अवतार लिया था और मंदराचल पर्वत को अपने पीठ पर रखा था। तभी देवताओं और असुरों ने समुद्र मंथन किया था मित्रों। कछुआ को घर में मित्रों पालें या ना पालें, परंतु इसके जीवन की रक्षा जरूर करें। कुछ लोगों को मित्रों ये जरूर कहते सुना है मैंने कि कछुए से धन प्राप्ति होती है, ऐसा होता है, वैसा होता है। मित्रों मेरा मानना सिर्फ इतना है कि जीव को जीने का अधिकार होता है, इसको अपने प्राकृतिक आवास में रहने की आज़ादी मिलनी चाहिए। गड्ढे में छोड़ दूंगा। नल का जो अभी मेरे पास नलकूप लगा हुआ है उसका गड्ढा है, पानी बराबर जाता रहता है, तीन सौ पैंसठ दिन उसमें पानी बना रहता है। इसको मैं छोड़ने वाला हूँ। दोस्तों आपको जहाँ भी मिलें इसकी रक्षा करें, इसके जीवन की। नाखून देख सकते हैं आप इसके, ये है, इसके बल से मिट्टी में वो पकड़ बनाता है और चलता है। मित्रों कछुआ धीमी चाल के लिए जाना जाता है। कछुए और खरगोश की आपने कहानी तो सुनी होगी। देखिएगा मैं इसकी पीठ आपको उल्टी करके दिखाता हूँ कैसे होता है इसका नीचे का शेप। मित्रों ये देखिएगा पैर यहाँ से निकालता है और देख सकते हैं ये पीठ के नीचे का हिस्सा है जो दोनों तरफ चारों ओर घिरा रहता है। इस पर आप अगर पत्थर भी फेंक दें, ऐसे फेंकिएगा नहीं मित्रों, मैं एक बता रहा हूँ, ये कठोर पीठ वाला होता है जीव, इसकी रक्षा जरूर कीजिए। इस गड्ढे में मित्रों मैं इसको सरवाइव के लिए डाल दूंगा। ये देखिएगा तसले में साफ पानी में इसको मैंने रखा है। ये भूसे के ढेर से मिला है मुझे, मैंने इसको वहाँ से लाया और पानी में इसको रखा, साफ पानी में। अब इसको मैं इस गड्ढे में छोड़ने वाला हूँ। मित्रों आपको जहाँ भी ये मिलें इनकी सुरक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। हाथ जोड़ करके मित्रों रिक्वेस्ट है, या फिर वन विभाग को, W W F world wild life fund वालों को दोस्तों सूचना दीजिए, वन्य जीव संरक्षण विभाग को, जो इसकी रक्षा कर सकेंगे। मित्रों देखिएगा मैं इसको छोड़े दे रहा हूँ, ये अपने प्राकृतिक आवास में रहेगा। मिट्टी और दलदल और जल में रहने वाला ये जीव बहुत ही प्यारा है। मित्रों ये देखिएगा धंसता जा रहा है इस कीचड़ में। ये बहुत ही आसानी से जीवन व्यतीत करेगा इस गड्ढे में। मित्रों बराबर में पानी चलाता रहूँगा अपने नलकूप से। मित्रों ये लगभग 200 वर्षों तक जीने वाला जीव है। ऐसा माना जाता है कि आपके परिवार की लंबी उम्र होती है अगर आप इसे अपने घर में पालें। मित्रों जो सच्चाई हो ये मुझे पता नहीं, बट कुछ लोग कहते हैं तो ये कहावतें मैं आपको बता रहा हूँ।
धन की प्राप्ति होती है, ऐसा ये सुनने में मिला है। मैं इस लालसा से नहीं इसे पाल रहा, बस इसके जीवन के लिए मैं इसको इस गड्ढे में छोड़ रहा हूँ। ये जीवन व्यतीत करे, अपना सरवाइव करे। ओके मित्रों, बहुत अच्छा है, ये ऐसे जीवों को हमेशा सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाएं। अगर आपसे सुरक्षा नहीं होती है मित्रों, बस एक फ़ोन करें पुलिस को या वन्य जीव संरक्षण विभाग को, वो इनको ले जाएंगी और आपकी इस जीव की सुरक्षा करेंगी। ओके मित्रों, ये नलकूप देखा, इस गड्ढे में आपका ये कछुआ जीवन व्यतीत करता रहेगा। बस मित्रों यही बताना था, ऐसे जीवों का हमेशा से संरक्षण करें। ये बहुत प्यारा जीव इस तसले में तैर रहा है, मुझे अजीब लग रहा है इस तसले में भी रख करके, क्योंकि इसको मैंने उस स्वतंत्रता इसकी छीन ली है, इस तसले में रख दी है, इसलिए मुझे खुद अजीब लग रहा है। मैं इसको छोड़ दिया हूँ गड्ढे में। ओके मित्रों, थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो। जय हिंद, जय भारत मित्रों।